उत्रप्रदेश के कन्योज में पिछले महीने मंदर के बाहर मास फेकने के बाद सामप्रदाइक तनाफ पैदा हुआ था लोगों ने कई दुकानों में आग लगा दी थी ये घटना कन्योज के तालागराम थानक शेतर की थी अब कन्योज पुलीस ने इस मामले में चंचल त्रिपाथी नाम के मुख्य आरोपे को पकड़ने का दावा किया है पुलीस ने बताया कि आरोपी ने मंदर के बाहर मास रखने के लिए एक कसाई को 10,000 रुपे दिये थे ऐसा करके उसने सामप्रदाइक तनाव पैदा करने की कोशिश की थी सत्रा लोग पहले ही गिरफतार हुए थे आज तक से जुड़े नीरेश श्रिवास्तव की रिपोर्ट के मुताबए कन्योज S.P. कुमर अनुपम सिंग ने बताया चंचल तरिपाठी का तालगराम S.H.O. हरी शाम सिंग से जगड़ा चल रहा था वो S.H.O. को हटवाना चाहता था S.P. की माने तो इसी रही उसने मंदर के बाहर मास रखवा कर सामप्रदाइक तनाव पैदा करने की कोशिश की ताकि S.H.O. को हटा दिया जाए तालगराम थानक्षेतर के रसूलाबाद गाओं में 16 जुलाई को मंदर के बाहर मास पाया गया था इसके विरोध में हिंदू संगठनों के कुछ लोगों ने विरोध प्रदर्शन किया था वहां मौझूद मीट की दुकानों में आग लगा दी गई थी लाके में कई दिनों तक तनाव का महौल रहा पुलीस इस घटना में पहले ही 17 लोगों को गिरिफतार कर चुकी थी कसाई मनसूर ने पुलीस को दी जान करी पुलीस के मताबिक मामले में मास कारोबारी मनसूर की गिरिफतारी के बाद चंचल त्रिपाठी का नाम सामने आया मनसूर ने पुछताश में पुलीस को बताया कि चंचल चाहता था कि SHO हरीशाम सिंग के खिलाफ कड़ी कारवाई हो इसलिए उसने ये पूरी साजश रची थी मनसूर ने कहा कि उसने मंदिर के बाहर मास रखने के लिए कसाई को 10,000 रुपे दिये थी इस साम्टदाई घटना के बाद यूपी सरकार ने बड़ी कारवाई की थी दिले के ततकालीन डीम राकेश कुमार मिश्रा एस्पी राजे श्रीवास्तर और एसे चो तालगराम के हरीश्याम सिंग का ट्रांसर कर दिया गया था ही हमारे साथ, शुक्रिया